आओ मेरे प्यारे बच्चों, चुन्नू मुन्नू सुन्नू इंटू पिंटू शिंटू, आओ मेरे चिंटू चिंटू, आओ मेरे प्यारे बच्चों, आज दिखाएं आपको खिलौने। खिलौने ऐसे हैं जो बहुत सारे बच्चों के मन को मोह लेते हैं। ये ऐसे खिलौने हैं जो आपने कहीं न कहीं देखे होंगे, जो आपने पापा की परी की कहानियों में सुने होंगे, जो आपने नानी माँ की कहानियों में सुने होंगे, जो आपने मेले में, घर में, गांव में कहीं न कहीं देखे होंगे। ये वो खिलौने हैं जो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे। ये खिलौने ऐसे हैं जिन खिलौनों को देख करके आपका मन भी इनसे खेलने को करेगा। आपने कहीं ना कहीं एक कहानी सुनी होगी। मेरे प्यारे बच्चों, आओ देखें इन खिलौनों को। हम ये खिलौने आपको जो दिखा रहे हैं ये एक मेले में लगी हुई दुकान दुकानों पे रखे हुए खिलौने हैं। इन खिलौनों में बहुत ही मन को प्रभावित करने वाली शक्तियां हैं जो आपको सुंदर और अति आवश्यक सूचना के साथ में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे। ये वो खिलौने हैं जो आपने कौन से कौन से खेल देखे हैं, आपने कौन से कौन से cartoon video देखे हैं। जैसे एक आप सबका सबसे अच्छा cartoon video है जो है chhota bheem। Chhota Bheem किस किस ने देखा है? अगर आपने chhota bheem वाला नाटक cartoon video देखा हो टीवी पर या मोबाइल पर तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भेजें। chhota bheem में जो कार्टून यूज़ किए गए हैं, जो खिलौने दिखाए गए हैं, वो कुछ इसी तरीके के खिलौने हैं। यही हैं वो खिलौने जिनसे chhota bheem को खेलते कूदते उछलते हुए दिखाया गया है। chhota bheem की जो शक्तिशाली गदा है वो भी इन्हीं में से ली गई है। chhota bheem के बाद में आपने एक नाटक ज़रूर देखा होगा, motu patlu। Motu patlu में जो सिंघम है, सिंघम की जो रेसिंग कार है वो इन्हीं कारों में से ली गई है जो आपको दिखाई दे रही हैं। सिंघम जिस बंदूक को चलाता है वो भी यहीं से ली गई है जो आपको दिखाई दे रही है। सिंघम की जो बंदूक है वो देखने में कितनी सुंदर लगती है, वो बंदूक यहीं से ली गई है। वैसे उसमें गोलियां प्लास्टिक की होती हैं जिनसे कभी किसी को कुछ होता नहीं है। वो एक अच्छा नाटक है जिसको हम सबने देखा है। इसके साथ में हमने एक नाटक और देखा है doremon और nopota का।
Doremon को आपने देखा होगा, वो कैसे कैसे काम करता रहता है। Doremon एक बहुत ही अच्छा कार्टून है, जिसको हम सबने कहीं न कहीं देखा है। अगर Doremon वाले नाटक को देखा हो आपने मोबाइल पर या टीवी पर, तो Doremon में जो भी कार्टून यूज़ किए गए हैं, जो भी खिलौने लिए गए हैं, वो इन्हीं खिलौनों में से लिए गए हैं। अगर आपने Doremon का कार्टून देखा है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए। ये एक ऐसा चैनल है जो आपको Doremon, Chhota Bheem, Motu Patlu के साथ में नन्हे बच्चों की कहानियाँ, नानी माँ की कहानियाँ, परियों की कहानियों के साथ में और भी बहुत सारी वीडियो में जो टॉयज़ यूज़ किए जाते हैं, जो खिलौने यूज़ किए जाते हैं, वही खिलौने इसमें दिखाए गए हैं। इन खिलौनों से आप भी खेल सकते हैं, इनको देख सकते हैं, इनको ले सकते हैं। ये खिलौने आपको बहुत भी अच्छे लगेंगे, क्योंकि जब इन खिलौनों से आप Doremon को, छोटे भीम को, motu patlu को, सिंघम को, इनको खेलते हुए देखते हो तो आपको ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। यानी आप इन्हें अब और देखोगे और ख़ुद खेलोगे तो ये आपको उससे भी ज़्यादा अच्छे लगेंगे और आपके मन को भा जाएंगे। ये कुछ ऐसे खिलौने हैं जिनके साथ में आप और भी मनोरंजन कर सकते हो। ये वो चीज़ें हैं जिनको देख कर के आपको भी लगेगा कि कहीं न कहीं आपको भी इनसे खेलना चाहिए। जैसे बहुत सारी फुटबॉलें अगर एक कमरे में रखी हों तो कभी आप किसी को लात मारोगे, कभी आप किसी को लात मारोगे, यानी आप सभी फुटबॉलों से खेलोगे। अगर आपको ऐसे ही छोटे छोटे मार्बल्स दे दिए जाएं तो मार्बल से भी आप बहुत कुछ खेल सकते हो। मार्बल्स के भी कई सारे खिलौने होते हैं, मार्बल्स के भी कई सारे खेल होते हैं। आप इन गाड़ियों से भी खेल सकते हो, जिसमें छोटी गाड़ी, बड़ी गाड़ी, motu patlu का रिक्शा, सिंघम का हेलीकॉप्टर ये रखे हुए हैं। ये देखो Doremon और nopota रखे हुए हैं। ये वही खिलौने हैं जिनको हमें दिखाया जाता है। इन खिलौनों से आप भी खेल सकते हैं और बहुत कुछ समझ के सीख सकते हैं। ये खिलौने हैं जो आपको कहीं न कहीं बहुत अच्छे लगेंगे। ये सिंघम की पुलिस वाली गाड़ी है जो आपको अभी दिखाई दी है। सिंघम को इसी में बैठाल के जगह जगह दिखाया जाता है। ये सिंघम की वही गाड़ी है जो कभी पलटती नहीं है और पलटती भी है तो सिंघम को कुछ होता नहीं है। आपने देखा होगा कि सिंघम कैसा दिखता है।
ऐसे ही chhota bheem में छोटे भीम की जो ताकत है और कलाकारी है वो भीम के साथ में उन खिलौनों में भी है। वो खिलौने यहाँ दिखाए गए हैं। देखिए ये एक अलग तरीके का खिलौना है, ये गुड़िया है। नानी माँ की कहानियाँ आपने ज़रूर सुनी होंगी। आपने एक कहानी अगर सुनी है तो वीडियो को लाइक करें। नानी माँ की परी वाली कहानी, nani teri morani को ले गए मोर, nani teri morani को ले गए मोर। कहीं ना कहीं ये सुनी होगी आपने। और आपने एक अच्छा सा वीडियो ज़रूर देखा होगा, वो हर बच्चे ने देखा है। अगर आप उस वीडियो को दोबारा देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। वो कौन सा वीडियो है मैं आपको बताता हूँ। वो वीडियो है lakdikikathi, काठी के घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा हथौड़ा, दौड़ा दौड़ा दौड़ा, दुम दबा के दौड़ा, दौड़ा दौड़ा दौड़ा, दुम दबा के दौड़ा। lakdikikathi, काठी का घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा हथौड़ा, दौड़ा दौड़ा दौड़ा, दुम दबा के दौड़ा। ये आपने सुना होगा। ये वीडियो हमने कई तरीके से कई रूपों में देखी है। ये हमारी किताबों में दी गई वीडियो है। ये हमारी किताबों में दी गई कहानियों में से एक अच्छी मन को प्रेरित करने वाली कहानी है, जिस कहानी को हम सबने कहीं न कहीं सुना है। ये वही कहानी है जिसकी वीडियो हमने कई बार देखी है। एक और कहानी है जिसकी वीडियो भी हमने खूब अच्छी तरीके से कईयों बार देखी है। वो कहानी है chanda mama दूर के, पुए पकाए ऊर के, आप खाएं थाली में, मामा को दें प्याली में। chanda mama ऊर के, पुए पकाए पूर के, आप खाएं थाली में, मामा को दें प्याली में। ये वाला सुना है ना आपने? बिल्कुल सुना है। देखो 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 देखो, और ये क्या आया? ये भैया क्या दिखा रहे हैं? ये अंकल जी क्या दिखा रहे हैं? देखिए आपको सुंदर सा खिलौना दिखाएंगे। ये ये वो खिलौना है जिसको देख के आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। उस खिलौने को देख कर के आपने भी कहीं न कहीं सोचा होगा कि इस खिलौने से आप भी खेलें। छोटी छोटी कारों से, बड़ी बड़ी कारों से, ट्रेन से, हेलीकॉप्टर से, रिमोट वाली गाड़ी से।
बिना रिमोट वाली गाड़ी से, चाबी वाली गाड़ी से, स्प्रिंग वाली गाड़ी से इसको चलाओ, इसको घुमाओ, ये तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा। ये और ऊपर से नीचे की तरफ जब आता है तो लुढ़कता हुआ आता है, लेकिन ये गाड़ी जब गिरती है तो इससे किसी को चोट नहीं लगती, क्योंकि ये स्प्रिंग वाली गाड़ी है और गाड़ी भी टूटती नहीं है। ये बहुत ही अच्छी गाड़ी है, बहुत ही सुंदर गाड़ी है। ये वो गाड़ी है जिसको हम सब देखते हैं, चलाते हैं। ये वही गाड़ी है जो बहुत अच्छी दिखती है। ये वही गाड़ी है जो हर कलर में मिलती है, काले कलर में, पीले कलर में, नीले कलर में, हरे कलर में, कई कलरों में मिलती है ये गाड़ी। इस गाड़ी को देखो कितनी सुंदर दिख रही है। ये छोटी सी जेसीबी रखी हुई है। जेसीबी बहुत कामों में आती है। जेसीबी के इतने सारे काम होते हैं कि आप इसको देख कर के चौंक जाएंगे। जेसीबी से आप कुछ भी एक जगह से उठा करके दूसरी जगह रख सकते हो। जेसीबी से आप मिट्टी खोद सकते हो। जेसीबी से आप खराब पेड़ों को उखाड़ सकते हो। जेसीबी से आप दीवालों को तोड़ सकते हो। जेसीबी से आप एक मिट्टी की दीवार बना सकते हो। जेसीबी से आप एक मिट्टी का पहाड़ बना सकते हो। जेसीबी से आप और भी बहुत सारे काम कर सकते हो। क्या आपने कभी जेसीबी को चलते हुए देखा है? अगर आपने जेसीबी को चलते हुए देखा है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जेसीबी के साथ में एक आपने बड़ी डंपर कार देखी होगी जो छोटे-छोटे वाहनों को लोड करके एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है। क्या आपने ऐसी गाड़ी कभी प्रत्यक्ष में देखी है? जी हाँ, हमने देखी है, हमने देखी है, हमने देखी है। अच्छा, तो आपने और क्या-क्या देखा है? क्या आप कभी फुटबॉल से खेले हो? जी हाँ, खेले हैं। चिड़िया बल्ला से खेले हो? जी हाँ, खेले हैं। क्या आपने कभी क्रिकेट मैच खेला है? जी हाँ, खेला है। क्या आपने क्रिकेट मैच कभी देखा है? जी हाँ, देखा है। अच्छा, तो आप मुझे ये बताओ, आप में क्रिकेट देखने में आपको सबसे ज़्यादा अच्छा क्या लगता है?
चलो और दूसरी चीज़ को देखते हैं हम। कितने सारे खिलौने छोटे बड़े लटके हुए हैं। कितने सारे खिलौनों को आपने अभी तक देखा है। इसमें ऐसा कोई और खिलौना है जो शायद आपने अभी तक ना देखा हो, तो हमें ये कमेंट करके ज़रूर बताओ। सही है कि नहीं? ये देखो छोटे छोटी जेसीबी लटकी हुई हैं, बड़ी बड़ी भी लटकी हुई हैं। ये क्यों लटकी हैं, क्या ये आपको पता है? नहीं पता है तो मैं आपको बताता हूँ। ये जेसीबी इसलिए लटकी हैं क्योंकि ये प्लास्टिक की हैं और ये दुकान पे रखी हुई हैं। जिन जेसीबियों को आप लटके हुए देख रहे हो वो प्लास्टिक की हैं और ये चाबी से चलती हैं, बिना चाबी के भी चलती हैं। आप इनमें एक धागा बांध करके उससे भी खींच सकते हो, उससे भी चला सकते हो। और देखो ये क्या है, कार हैं। छोटे छोटे गुड्डे रखे हुए हैं जिनको आप खड़ा भी कर सकते हो और लिटा भी सकते हो। जब आप इनको लिटा करके चलाते हो ना, तो ये फौजी की तरह अपने बाहों से छाती और पेट के बल चलते हैं। बहुत ही अच्छे और सुंदर लगते हैं। ये ऐसे लगते हैं जैसे मान लो फौजी की ट्रेनिंग कर रहे हों। ट्रेनिंग करने के बाद में ये लड़ाई के लिए बॉर्डर पर जाने वाले हों। ये डमडम रखी हुई है। डमडम को बजाने से कैसी आवाज़ें निकलती हैं। क्या आपने कभी डमडम को बजाया है? क्या आपने कभी डमडम की आवाज़ें सुनी हैं? मैंने तो सुनी है। मैंने तो छोटी वाली गाड़ी भी चलाई है, गुड्डा भी चलाया है। आपने क्या क्या चलाया है, ज़रा हमें ये भी बताओ कि आपने किस गुड्डे को चलाया है। आप गुड्डे को क्यों नहीं चलाते हो? आप जिस गुड्डे को चलाते हो वो गुड्डा कैसा दिखता है? आपने जिस गाड़ी को चलाया है वह गाड़ी कैसी दिखती है, ये भी हमें बताओ। कई गाड़ियाँ आपने पुरानी पुरानी देखी होंगी, कई गाड़ियाँ अपने नई नई देखी होंगी। कुछ गाड़ियाँ सेल से चलती हैं, कुछ गाड़ियाँ बैटरी से चलती हैं। ये गाड़ियाँ वो हैं जो बैटरी से चलती हैं।
ये जेसीबी वो हैं जो सेल से चलती हैं। ये डंफर वो है जो रिमोट कंट्रोल से चलता है। अब आप ये बताओ इसमें कौन सी वीडियो आपको अच्छी लगी है, आपको कौन सी गाड़ी अच्छी लगी है, आपको कौन सा खिलौना अच्छा लगा है। उस खिलौने को आप हमें बताएं, हम वही देखेंगे कि वह कौन सा खिलौना है जिसको देखकर आपको बहुत ही अच्छा लगा है। इस खिलौने में से हम आपको एक खिलौना भी देंगे। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हो, वीडियो को लाइक करते हो, तो ये खिलौने देखने और खेलने के लिए आपको भी मिलेंगे। ये बहुत ही अच्छे खिलौने हैं। आप जैसा खिलौना लेना चाहो वैसा ले सकते हो। छोटा लेना चाहो छोटा ले सकते हो, बड़ा लेना चाहो बड़ा ले सकते हो। बताइए आपको कैसा खिलौना चाहिए, कौन सा वाला चाहिए। आपको जीप चाहिए, गाड़ी चाहिए, कार चाहिए, ट्रेन चाहिए, ट्रक चाहिए, बस चाहिए, हेलीकॉप्टर चाहिए, एरोप्लेन चाहिए, जेसीबी चाहिए, हाइड्रा चाहिए, डंफर चाहिए, कंटेनर चाहिए, क्या चाहिए आपको? आप ये हमें बताइए। या आपको ये छोटा वाला झूला चाहिए, या ये आपको स्टंट करने वाली कार चाहिए, या आपको मॉन्स्टर वाली कार चाहिए। आप बताओ आपको क्या चाहिए, कौन सी वाली गाड़ी चाहिए, कौन सी वाली कार चाहिए, रिमोट वाली चाहिए या बिना रिमोट वाली चाहिए। आप जो चाहोगे वही आपको मिलेगी। या ये आपको एक हाथ से सिंगल पहिए वाला मीटर जैसा चलाते हैं हम रोडों पर, वो चाहिए। बताइए आपको क्या चाहिए। या आपको ये झुनझुना चाहिए, या जो पीले कलर की गाड़ी लटकी हुई है वो चाहिए। आप बताइए आपको क्या चाहिए, आपको क्या लेना है ये हमें भी बताइए। मैं आपको एक अच्छा सा खिलौना दूंगा, लेकिन तभी दूंगा जब आप इस वीडियो को यहाँ तक देख चुके होंगे। अगर आपने वीडियो को देखा है तो अच्छा लगा होगा। हमारी और भी वीडियो को देखिए, उसमें और भी बहुत सारे खिलौने दिखाए गए हैं। नए पुराने कई तरीके के खिलौने आपको बताए गए हैं, जो खिलौने आपको देखने में बहुत अच्छे लगेंगे। इन खिलौनों को देख करके आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये वही खिलौने हैं जिनसे आप खेलना चाहते हो। यह वही खिलौने हैं जिनको आप अपने घर लाना चाहते हो।